Hello everyone, welcome to the study concept. MPPSC, upsc, SSC CGL और सिविल सर्विस के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि भारत भूगोल के मैं इस वीडियो में लेके आया हूं और लगातार ये सीरीज चल रही है और इसका ये दूसरा वीडियो है जिसमें कि वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं भारत के भूगोल पर, वो सारे क्वेश्चन मैं इसमें कवर करूंगा और ये सीरीज लगातार चलेगी। तो वीडियो को आप अंत तक देखें और लगातार मेरी इस सीरीज से जुड़े रहें, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन mppsc और जितने भी सिविल सर्विसेज के एग्जाम होते हैं उसमें भारत का भूगोल बिल्कुल कवर होता है, तो उसमें से क्वेश्चन जरूर बनते हैं। तो वीडियो को आखिरी तक और अंत तक देखें और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ मेरी सीरीज से जुड़े रहने के लिए मेरा चैनल स्टडी कॉन्सेप्ट सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में। नीचे बेल का बटन दबा लगा हुआ है, उसको क्लिक करना है आपको, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और साथ ही साथ में आपको वो सारे वीडियोस के कंफर्म नोटिफिकेशन मिलेंगे जो कि आप देखना चाहते हैं सिविल सर्विसेज के रिलेटेड। तो चलिए शुरू करता हूँ, वीडियो को अंत तक देखिएगा। सारे इंपॉर्टेंट 10 क्वेश्चन मैं इसमें आपके सामने लेकर आ रहा हूँ।
शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ Unacademy के बारे में। India's largest learning platform, subscribe now Unacademy, जिसमें कि आप सभी एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हैं। मेरे लिए और सब्सक्राइब करने के लिए आपको मेरा कोड HARDYALKUSHWAHA यूज़ करना है, जिससे कि आपको सीधे 10% का डिस्काउंट मिलेगा। Unacademy पे इससे पहले कि प्राइस हाइक हो, तुरंत आप सब्सक्राइब करें और ऐसा मौका आपके हाथ से नहीं जाने देना चाहिए, क्योंकि अभी आने वाले समय में Unacademy अपने सभी कोर्सेज की फीस हाइक करने वाला है। तो 10% के डिस्काउंट के साथ में मेरा रेफरल कोड यूज़ कीजिए और इसमें आप सीधे 10% के डिस्काउंट के साथ में प्लस में सब्सक्रिप्शन कर लीजिए। फ्री वर्सेस प्लस, फ्री में आपको लिमिटेड सिलेबस मिलता है, वहीं वहाँ पर प्लस में ही आपको complete syllabus, unlimited mock test, PDF notes और dedicated doubt clearing sessions, mock test और साथ में 2000 से ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चन सेट मिलते हैं। ये डिफरेंस है फ्री और प्लस में। बेनिफिट क्या होता है सब्सक्रिप्शन का? Learn from your favourite teacher through the live classes, structure learning, different courses होते हैं, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस होते हैं, पोल, कमेंट्स, क्विज भी किया जाता है साथ में, और अनलिमिटेड एक्सेस मिलता है सभी एडुकेटर्स का सिंगल सब्सक्रिप्शन में, जिसमें कि एक कैटेगरी में आप एक्सेस कर सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो को और ऑफलाइन मोड में देख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर पीडीएफ नोट्स भी आप डाउनलोड करके रिवीजन कर सकते हैं। Unacademy पे अभी हाल ही में 18 अगस्त को 8 मंथ का फाउंडेशन कोर्स स्टार्ट हुआ है, जिसमें कि mppsc Prelims और मेंस की दोनों तैयारी करवाई जा रही है। तो तुरंत ज्वाइन करें आप प्लस कोर्सेज को, जिसमें कि एमपी के टॉप एडुकेटर्स आपको पूरी कंप्लीट तैयारी करवाएंगे। डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन होगा, पीडीएफ नोट्स मिलेंगे। From this link you can join it and don't forget to use my referral code. मेरा रेफरल कोड जो कि सामने आपको दिख रहा है HARDYALKUSHWAHA, इसको यूज करेंगे आप, सीधे 10% का डिस्काउंट आपको प्लस के सब्सक्रिप्शन में मिलने वाला है।
अगला जो कोर्स है वो है MPPSC state engineering examination section A का, और साथ ही साथ assistant district prosecution officer exam crash course start हुआ है, जो कि 16 अगस्त से स्टार्ट कर दिया गया है। तो इसको भी आप ज्वाइन कीजिए, जिसमें कि आप वो सभी एग्जाम्स की तैयारी कर पाएंगे जो कि अभी अभी हाल ही में इसका नोटिफिकेशन आया और दिसंबर में इसके पेपर होने वाले हैं। तो तुरंत ज्वाइन करें इस कोर्स को, जिसमें कि सारे डाउट क्लियरिंग, पीडीएफ नोट्स और वो सारी थ्योरी क्लासेस कंप्लीट होंगी, जिसमें कि आप इस एग्जाम की पूरी तैयारी कर पाएंगे। मेरा कोड इस्तेमाल कीजिए और 10% का डिस्काउंट इसमें भी आपको मिलेगा सीधा का सीधा। मेरा कोड है हरदयाल कुशवाहा। जो Batch जुलाई में स्टार्ट हुए हैं उनका भी एक्सेस आपको मिलेगा, साथ में जो Batch आपके अगस्त में स्टार्ट हुए हैं उनका भी एक्सेस मिलेगा, और जो होने वाले हैं उन सभी का एक्सेस आपको सिंगल कैटेगरी के कोर्स में एक्सेस मिलेगा। Unacademy पर how to get the subscription, आपको पर्टिकुलर कोर्स का सब्सक्रिप्शन चूज करना है, 1 महीने, 3 महीने, 6 महीने, 12 महीने और 24 महीने का। देन उसके बाद में मेरा कोड अप्लाई कीजिए हरदयाल कुशवाहा, 10% का डिस्काउंट मिलेगा। देन उसके बाद में आप इसमें प्लस में सब्सक्रिप्शन आपको सीधे डायरेक्ट मिल जाएगा। Unacademy में नया फीचर लाइव क्विज, जिसमें कि आप लाइव क्विज में पार्टिसिपेट कर कर अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन की एक्यूरेसी चेक कर सकते हैं। अगला प्रैक्टिस क्वेश्चन सेट, जिसमें कि आप प्रैक्टिस कर सकते हैं अपने सभी पेपर्स की। साथ ही साथ टेस्ट सीरीज का नया फीचर, जिसमें कि आप टेस्ट सीरीज भी लगा सकते हैं। Unacademy पर वर्चस्व नाम की मैगजीन, जिसमें कि आप करंट अफेयर्स की पूरी तैयारी कर सकते हैं, और ये फीचर प्लस के सब्सक्रिप्शन के लिए अवेलेबल है, जिसमें कि आप प्लस में ही करंट अफेयर्स की वर्चस्व पत्रिका अवेलेबल रहेगी। तो इसके लिए आपको प्लस के यूजर्स के सब प्लस का सब्सक्रिप्शन लीजिए और इसमें आपको सीधा मेरा कोड हरदयाल कुशवाहा यूज करके 10% का डिस्काउंट आपको सीधा मिलेगा, जिसमें कि आप प्लस के यूजर्स बनकर डायरेक्ट सारे एग्जाम्स की तैयारी कर पाएंगे। Unacademy पे आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं, पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं। लाइव क्लासेस में आपको पोल्स के थ्रू आप आंसर दे सकते हैं, जिसमें कि आप अपनी एक्यूरेसी चेक कर सकते हैं। ए बी सी डी करके आपको पोल आएगा, जिसमें कि आप लाइव क्लास में अपने एग्जाम्स के क्रैश कोर्स में पोल्स पर आंसर दे सकते हैं। सारे डाउट क्लियरिंग सेशंस यहाँ पर चलते हैं, जिसमें कि आपके सारे डाउट्स क्लियर होते हैं। साथ ही साथ वीकली और मेगा क्विज भी कंडक्ट होती हैं टाइम टू टाइम, तो जिसमें कि आप अपने सारे एग्जाम्स की तैयारी भरपूर तरीके से कर पाएंगे। तो सब्सक्राइब कीजिए नाउ एंड क्रैक करने के लिए तैयार हो जाइए mppsc और व्यापम के सभी exam. So let's crack it and don't forget to use my referral code Hardayal Kushwaha, जिसमें कि आपको सारे कोर्सेज में 10% का डिस्काउंट आपको सीधा मिलेगा। मेरा रेफरल कोड हरदयाल कुशवाहा जैसे आप लगाएंगे। So let's crack it with the Unacademy.
चलिए पहला प्रश्न आ गया आपका इस वीडियो का, और यह है कर्क रेखा कहाँ से गुजरती है? मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, मिजोरम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प क्या होगा? तो इसका सही इनमें से सभी, यानी कि सभी डी ऑप्शन जो है इनमें से सभी दिया हुआ है। तो इसका सही विकल्प है D is the correct answer, यानी कि कर्क रेखा तीनों ऊपर दिए हुए विकल्पों से गुजरती है, मध्य प्रदेश से भी गुजरती है, त्रिपुरा और मिजोरम से भी। अगर अगर हम कर्क रेखा के बारे में बात करें तो कर्क रेखा जो होती है वो 23 एंड हाफ जो <clears throat> अक्षांश रेखा है, सॉरी अक्षांश रेखा है, उसको बोलते हैं कर्क रेखा, जिसको कि इंग्लिश में बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ये मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, मिजोरम, इसके अलावा टोटल अगर देखा जाए तो भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। ठीक है, आठ राज्यों से होकर गुजरती है। तो अगर इसको हम पूर्व से पश्चिम से पूर्व की तरफ देखें तो सबसे पहला राज्य जो पड़ता है वो गुजरात पड़ता है और सबसे आखिरी राज्य जो पड़ता है वो पड़ता है मिजोरम। ठीक है ना, और इसके बीच में अन्य छह राज्य आते हैं। ठीक है, तो ये था इसका आंसर सही, इनमें से सभी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये आ गया अगला प्रश्न आपके सामने, कितने भारतीय प्रदेश से होकर कर्क रेखा गुजरती है? देखिए कर्क रेखा पर सारे क्वेश्चन बन रहे हैं आपके, तो यहाँ पर आपको इस वीडियो में कर्क रेखा से जुड़े हुए सारे क्वेश्चन यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। तो इसका जो सही उत्तर है, देखिए कर्क रेखा कहाँ से होकर गुजरती है, ऑप्शन आपके सामने है छः, आठ, सात या नौ। इससे पहले मैंने पिछले क्वेश्चन में आपको बता दिया। तो इसका सही आंसर है आठ। आठ प्रदेश से होकर गुजरती है। वो आठ प्रदेश कौन से, यहाँ पर मैं एक एक करके एक्सप्लेन आपको कर देता हूँ कि आठ वो राज्य कौन से हैं यहाँ पे कि यहाँ से कि कर्क रेखा होकर गुजरती है। ये आठ राज्य मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ। पहला राज्य मैंने आपको बताया था, अगर पश्चिम से देखा जाए तो पहला राज्य बनता है गुजरात। गुजरात के बाद में दूसरा राज्य जो बनता है वो बनता है राजस्थान, तीसरा बनता है मध्य प्रदेश, चौथा बनता है छत्तीसगढ़, है ना, और, और पांचवा बनता है झारखंड। ध्यान रखिएगा झारखंड जो कि बिहार से अलग हुआ है। पहले अगर झारखंड अलग नहीं था तो बिहार से होकर गुजरती थी, ठीक है, इसलिए अभी झारखंड बोला जाएगा इसमें पांचवा। छठवां राज्य जो आगे आएगा वो आएगा पश्चिम बंगाल, जिसको वेस्ट बंगाल बोलते हैं। उसके बाद में त्रिपुरा, ठीक है, त्रिपुरा, उसके बाद में मिजोरम, ठीक है। तो ये आठ राज्य हैं जिससे कि कर्क रेखा होकर गुजरती है, जिसको कि बोलते हैं क्या, ट्वेंटी थ्री एंड हाफ, ठीक है, अक्षांश रेखा, क्या बोलते हैं इसको, अक्षांश रेखा, कर्क रेखा बोलते हैं या ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तो इसका आंसर क्या हो गया, करेक्ट हो गया आपको। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आ गया आपका, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के एक राज्य जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है, कौन सा विकल्प सही है इसका? तो इसका सही विकल्प बताइए, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, बिहार या फिर झारखंड। तो इसका सही विकल्प है डी, झारखंड। इससे पहले वाले क्वेश्चन में मैंने आपको क्लियर किया, झारखंड से होकर गुजरती है, बाकी जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और बिहार से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आ गया, निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? त्रिपुरा, छत्तीसगढ़, मणिपुर या फिर मिजोरम। तो कौन सा विकल्प सही होगा इसमें? तो इसका सही उत्तर है मणिपुर। सिर्फ मणिपुर है जिससे कि कर्क रेखा नहीं गुजरती है। अगर हम इसको सीधी रेखा खींची जाए कर्क रेखा की, तो ये मिजोरम से होकर गुजरती है और ऊपर में मणिपुर है। तो इसका एक उत्तर ये क्लियर होगा कि ऊपर से मणिपुर जाके गुजरता है जो कि नॉर्थ में है, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर क्या होगा, मणिपुर से नहीं गुजरती, बाकी त्रिपुरा, छत्तीसगढ़ और मिजोरम से कर्क रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरती है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित नगरों में से कौन कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर स्थित है? अगरतला, गांधीनगर, जबलपुर या फिर उज्जैन। तो इसका सही विकल्प है गांधीनगर। अगर हम देखेंगे 23 एंड हाफ को तो सबसे निकटतम गांधीनगर ही जिला है जो कि सबसे पास में है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न ये भी नगरों पर है, जो कि सातवां प्रश्न है इस वीडियो का। निम्न नगरों में से कौन सा कर्क रेखा के निकट है? दिल्ली, कोलकाता, जोधपुर या नागपुर? तो इसका सही विकल्प है कलकत्ता। कलकत्ता जो कि वेस्ट बंगाल में है, ठीक है ना। तो ये जो नगर है ये बिल्कुल कर्क रेखा के करीब में है, तो इसका आंसर क्या होगा? Calcutta is the correct answer. अगला प्रश्न आ गया, निम्नलिखित महत्वपूर्ण अक्षांश भारत के दो बराबर भागों में विभाजित करता है, कौन सा करता है? 23 एंड हाफ दक्षिण या फिर 33 एंड हाफ उत्तर जीरो डिग्री या फिर 23 एंड हाफ उत्तर। कौन सा विकल्प सही है? तो इसका डी विकल्प सही है, जिसको कि बोलते हैं 23 एंड हाफ अक्षांश रेखा या फिर कर्क रेखा कहते हैं इसको, जो कि उत्तरी, क्योंकि अपना भारत अगर हम बात करें तो इक्वेटर से कहाँ पर है? नॉर्थ में है, नॉर्थ में बसा हुआ है, इसलिए ये नॉर्थ वाली जो रेखा कहलाती है 23 एंड हाफ, ये अक्षांश रेखा कहलाती है, इसलिए इसको बोलते हैं 23 एंड हाफ उत्तर, जिसको कि बोलते हैं कर्क रेखा। क्या बोलते हैं इसको? कर्क रेखा बोलते हैं। अगर हम दक्षिण की बात करें 23 एंड हाफ दक्षिण, तो ये कर्क रेखा नहीं होती, ये होती है मकर रेखा, ठीक है ना, जो कि इक्वेटर से नीचे वाली ये 23 एंड हाफ होती है, ठीक है ना। इक्वेटर जो कि भूमध्य रेखा है, ये ये क्या है? भूमध्य रेखा। तो भूमध्य रेखा से दक्षिण की ओर जो 23 एंड हाफ होती है ये कहलाती है मकर रेखा, ठीक है, और ऊपर वाली कर्क रेखा कहलाती है। क्लियर हो गया? तो इसका आंसर क्या हो, कौन सा होगा? D is the correct answer, 23 and half उत्तर, ठीक है ना, क्योंकि अपना भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। ये क्वेश्चन नंबर आठवां था। वीडियो कैसा लग रहा है आपको, क्वेश्चंस कैसे लग रहे हैं? अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा और लगातार बने रहने के लिए मेरा चैनल आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नवा। अगला क्वेश्चन आ गया क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? विकल्प आपके सामने है, झारखंड, मणिपुर, मिजोरम या फिर त्रिपुरा। तो ये सा, सारे राज्य अगर इसमें से देखा जाए तो इसमें से सही उत्तर होगा वो होगा Manipur. Manipur is the correct answer. ये अगर हम इसमें नक्शा बनाया कुछ इस तरीके से, ये जो रास्ता, ये रास्ता ये है, तो इसमें कर्क रेखा कुछ इस तरीके से पास होती है, जिसमें कि यहाँ पर ये वेस्ट बंगाल आ गया और ये आ गया त्रिपुरा और ये आ गया मिजोरम।
ठीक है ना, ये मिजोरम है और उसके ऊपर में ही है यहाँ पर मणिपुर, ठीक है ना, ये मणिपुर। तो मणिपुर क्या है ना, ये दक्षिण में हो गया साउथ में, और ये हो गया नॉर्थ में। तो इसका सही उत्तर कौन सा हो गया? कर्क रेखा के नॉर्थ में मणिपुर है। तो इसका answer Manipur is the correct answer. कुछ इस तरीके से अपन इसको समझ सकते हैं, क्योंकि मिजोरम से लगा हुआ है और म्यांमार से इसकी सीमा लगती है, ठीक है ना। म्यांमार, ये जो सीमा है, ये वाली सीमा, ये म्यांमार है, ठीक है ना, म्यांमार, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो कि इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, ये रहा दसवां प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न। जून माह में निम्न स्थानों में से कहाँ दिन की अवधि अधिकतम होती है? हैदराबाद, चेन्नई, भोपाल या दिल्ली? कौन सा विकल्प सही है? तो इसका जो सही विकल्प है वो है दिल्ली। दिल्ली में जो अवधि है दिन के समय की वो सबसे ज़्यादा अधिक होती है, क्योंकि ये ट्रॉपिक इक्वेटर से देखा जाए तो इक्वेटर से नॉर्थ में, ठीक है ना, उत्तरी गोलार्ध में अपना भारत है, और ये कर्क रेखा, जो कर्क रेखा बीच से गई है ट्वेंटी थ्री एंड हाफ, ठीक है ना, उसके उत्तरी गोलार्ध में जैसे जैसे हम जाते जाएंगे तो जून के माह में सबसे अधिक यहाँ पर दिन का समय ज़्यादा हो जाता है, दिन की अवधि बढ़ती चली जाती है। तो, तो सबसे नॉर्थ में क्या है अपना? दिल्ली। इन सभी विकल्पों में अगर देखा जाए तो दिल्ली जो है वो सबसे नॉर्थ में है, भोपाल थोड़ा सा पीछे पड़ेगा और चेन्नई और हैदराबाद जो कि साउथ में पड़ते हैं, ठीक है ना, भारत के दक्षिणी सीमा में पड़ते हैं जो कि ट्वेंटी थ्री एंड हाफ के नीचे आते हैं। ट्वेंटी थ्री एंड हाफ जो होता है वो ऊपर आती है, जिसमें कि भोपाल भी आता है कर्क रेखा के अंतर्गत, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया आपको। तो इसमें Delhi is the correct answer, ठीक है ना, तो डी विकल्प इसका सही होगा। तो ये थे टोटल दस क्वेश्चन जो कि मैं भारत के भूगोल पर आपके सामने लेके आया। वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए लीजिए। अगर आपको मेरे इसी तरीके के प्रश्न अच्छे लगते हैं और रेगुलर देखना चाहते हैं तो बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन भी लगातार मिलते रहेंगे। तो इसी के साथ अपना ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।